तो फ्रेंड्स जैसा कि आप सभी को मालूम है रिसेंटली मध्य प्रदेश Nhm के थ्रू CHO यानी कि दोस्तों कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स की पोस्ट के लिए अपडेट आप सभी को यहाँ पे प्रोवाइड कराया गया। ये अपडेट जो था मोस्ट अवेटेड यहाँ पे अपडेट था, यानी कि आपको Answer key की इन्फॉर्मेशन आठ अप्रैल को आपको प्रोवाइड करा दी गई। आप लोग अपनी Answer key को यहाँ पे डाउनलोड भी यहाँ पे कर लिए और इसमें दोनों तरीके के पोस्ट वाले कैंडिडेट्स थे। इसमें काफ़ी कैंडिडेट्स ने CCH वाली पोस्ट से आप लोगों ने यहाँ पे अप्लाई किया और काफ़ी कैंडिडेट्स ने यहाँ पे CHO वाली पोस्ट से आप लोगों ने यहाँ पे अप्लाई किया। आपके Admit card पे और आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है तो उसमें साफ साफ मेंशन किया गया कि आपने किस पोस्ट से अप्लाई किया और किस पोस्ट के लिए आप लोगों ने एग्ज़ाम दिया। तो इससे पहले मैंने आपको M P N H M C H O का जैसे एग्ज़ाम हुआ था तो मैंने आपको एक्सपेक्टेड Cut off की रेंज मैंने आपको यहाँ पे बताई थी। तो एक सेफ जोन मैं आपको यहाँ पे ऑलरेडी बता चुका था, लेकिन दोस्तों अब जो है Answer key यहाँ पे आ चुकी है और सभी कैंडिडेट्स ने जो भी क्वेश्चंस उनको उनके एग्ज़ाम में पूछे गए तो कैंडिडेट्स ने अपने आंसर्स यहाँ पे चेक किए और काफ़ी कैंडिडेट्स ने पाया कि जो भी आंसर्स उनने मार्क किए थे एग्ज़ाम के दौरान, काफ़ी आंसर्स यहाँ पे सही यहाँ पे निकल रहे हैं। तो ऐसे में कैंडिडेट्स यहाँ पे काफ़ी यहाँ पे कॉन्फिडेंट नज़र यहाँ पे आ रहे हैं और ऐसे में कैंडिडेट्स बोल रहे हैं कि सिक्सटी फाइव प्लस मार्क्स यहाँ पे इजीली यहाँ पे बन जाएंगे। कुछ कैंडिडेट्स बोल रहे हैं कि सेवेंटी प्लस मार्क्स भी यहाँ पे आ सकते हैं मेरे सर, और कुछ कैंडिडेट्स यहाँ पे बोल रहे हैं कि सेवेंटी फाइव मार्क्स भी यहाँ पे देखिए ईजी यहाँ पे आ सकते हैं। कमेंट बॉक्स में भी आप लोगों ने यहाँ पे देखा होगा, मैंने एक वीडियो कवर भी किया था, तो उसके कमेंट बॉक्स में ज़्यादातर जो कैंडिडेट्स थे सिक्सटी फाइव है ना, sixty plus, sixty five plus, seventy plus, seventy five plus, कुछ कैंडिडेट्स वहाँ पे एट्टी वाले भी हमको यहाँ पे देखने को मिले। तो ये सभी चीज़ें देखने से ये बिल्कुल यहाँ पे शो हो रहा है कि कैंडिडेट्स बिल्कुल यहाँ पे कॉन्फिडेंट है और कैंडिडेट्स को ज़्यादा कठिन ये एग्ज़ाम यहाँ पे देखने को नहीं मिला। और जब इतने मार्क्स यहाँ पे कैंडिडेट्स यहाँ पे जब बोल रहे हैं तो इसका मतलब यही शो हो रहा है कि एग्ज़ाम ज़्यादातर यहाँ पे ईजी ही आप लोगों से यहाँ पे पूछा गया। तो उस आधार पे देखिए अब जो है आप लोगों का जो एक्सपेक्टेड Cut off है वो थोड़ा यहाँ पे और यहाँ पे बढ़ जाएगा। जो पहले मैंने आपको बताया था उससे थोड़ा ज़्यादा जो है अब यहाँ पे एक्सपेक्टेड Cut off यहाँ पे जा सकता है। तो एक एक करके मैं आपको बताऊंगा, पहले CCH का बताऊंगा और फिर सी CHO की पोस्ट के लिए आपको यहाँ पे मैं बताऊंगा। और बताने से पहले सबसे पहले आपको इस वीडियो को यहाँ पे लाइक कर देना है और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर दें, आगे की हर इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से पाते रहें। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपडेट को और बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो सबसे पहले मैं CCH की पोस्ट के लिए जो कैंडिडेट्स ने एग्ज़ाम दिया है तो इनका एक्सपेक्टेड Cut off बताऊंगा, फिर then आपको CHO के पोस्ट के लिए आपको एक्सपेक्टेड Cut off की रेंज आपको यहाँ पे मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले डिस्कस करेंगे जो हमारे CCH वाली पोस्ट वाले कैंडिडेट हैं, जिन किसी भी कैंडिडेट्स के Admit card पे CCH इस तरीके से पोस्ट लिखी है तो ये एक्सपेक्टेड Cut off आप लोगों के लिए रहेगा। और आपको मालूम भी है कि भर्ती के विज्ञापन में मीन्स नोटिफिकेशन में CCH से मेल फीमेल की सभी कैटेगरीज में मिला के 480 सीट्स यहाँ पे जो है शामिल की गई। तो 480 सीट्स पे देख लेते हैं अनरिजर्व यहाँ पे जो कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं, तो देखिए अनरिजर्व की यहाँ पे जो टोटल यहाँ पे जो सीट थी CCH से मेल फीमेल की वो 130 थी। और यदि आपके मार्क्स यहाँ पे अब बहत्तर से मीन्स सेवेंटी प्लस आ रहे हैं, seventy two to seventy four, यदि इतने मार्क्स आ रहे हैं तो ये सेफ जोन रहेगा अनरिजर्व जनरल यहाँ पे जो कैंडिडेट्स हैं। अब बात कर लेते हैं अगली जो कैटेगरी है ओबीसी। तो ओबीसी की इसमें यहाँ पे जो सीट्स यहाँ पे जो डिफाइन की गई थी लगभग लगभग बराबर ही थी अनरिजर्व के एक सौ उनतीस। तो एक सौ उनतीस सीट्स पे ये मेल फीमेल्स की यहाँ पे सीट है एक सौ उनतीस मिला के। और यदि अब आपके मार्क्स यहाँ पे सत्तर से बहत्तर इस रेंज में आ रहे हैं तो ये सेफ जोन आपका यहाँ पे रहेगा। और ओबीसी वाले कैंडिडेट्स का जो रिस्पॉन्स है बहुत ज़्यादा अच्छा यहाँ पे देखने को मिला। कमेंट बॉक्स में भी काफ़ी कैंडिडेट्स ने बताया कि 70 प्लस मार्क्स यहाँ पे इजीली यहाँ पे बन जाएंगे। और जो मेरा पर्सनल जो मेरा व्हाट्सअप नंबर है, काफ़ी कैंडिडेट्स पर्सनली भी मुझसे यहाँ पे पूछते हैं, तो उस आधार पे कैंडिडेट्स यहाँ पे बोल रहे हैं कि 70 प्लस मार्क्स यहाँ पे आ, आ रहे हैं तो क्या चांस है। तो बिल्कुल यहाँ पे चांस यहाँ पे रहेगा आ, आप लोगों के लिए 70 टू 72 मार्क्स। अब बढ़ जाते हैं अगली जो कैटेगरी है वो रहेगी एससी। तो शेड्यूल कास्ट की सीट्स यहाँ पे जो है कुल मिला के मेल फीमेल की 77 इतने पद यहाँ पे शामिल किए गए थे। और यदि अब आपके मार्क्स यहाँ पे 68 टू 70 इस रेंज में आ रहे हैं तो ये आपका सेफ जोन यहाँ पर रहेगा। इसके बाद बात कर लेते हैं हमारे एसटी वाले जो कैंडिडेट्स हैं। तो एसटी के जो कैंडिडेट्स हैं इसमें जो कुल मिला के यहाँ पे जो सीट्स थी छियानवे, नाइन्टी सिक्स पोस्ट थी। और देखिए एसटी के जो कैंडिडेट्स होते हैं इनका Cut off जनरली जो है लो देखने को मिलता है। एसटी में कैंडिडेट्स यहाँ पे कभी कभार तो मिलते ही नहीं है, ठीक है। 2019 की भर्ती का आप लोग Result देखना, ठीक है, तो उसमें इतना कम Cut off गया था, कितनी लिस्ट निकाली गई थी उनके द्वारा आपको ये याद होगा, ठीक है। इसके बाद जो 2022 की भर्ती थी, ठीक है, 2022 की जो भर्ती थी उसमें भी एसटी कैटेगरी वाले कैंडिडेट्स का बहुत ही कम यहाँ पे Cut off देखने को मिला था। तो इससे ये शो हो रहा है कि एसटी के कैंडिडेट्स यहाँ पे आ, कम ही यहाँ पे जो है आ, मिलते हैं और इनका Cut off जनरली लो ही यहाँ पे देखने को मिलता है।
तो एक रेंज है सेफ जोन 64 टू 68, 4 मार्क्स का मैंने यहाँ पे डिफरेंस लिया है बीच में, तो इतने मार्क्स की रेंज है, तो बिल्कुल आपका ये चांस आपका रहेगा, ठीक है। इसके बाद बात कर लेते हैं ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की। तो ई डब्ल्यू एस की देखिए ज़्यादा सीट्स नहीं थी, मेल फीमेल के मिला के इसमें 48 पोस्ट इसमें शामिल की गई थी। और यहाँ पे ई डब्ल्यू एस की जो 48 यहाँ पे जो सीट्स यहाँ पे जो शामिल की गई, इसमें आपका जो Cut off है, एक मिडिल रेंज हमेशा मैं यहाँ पे डिफाइन करता हूँ 70 से 72, ठीक है। यदि इस रेंज में यदि आपके मार्क्स आ रहे हैं ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में तो ये आपके सेफ जोन यहाँ पे रहेगा। तो ये CCH वाले कैंडिडेट्स के बारे में इन्फॉर्मेशन दी। अब हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं जो हमारे CHO वाली पोस्ट वाले कैंडिडेट हैं। तो आपके Admit card पे या फिर आपके एप्लीकेशन फॉर्म पे आपका पोस्ट अप्लाई CHO है, तो आप लोगों के लिए कुल मिला के 500 सीट्स यहाँ पे रहेंगे, ठीक है। 500 सीट इसमें है और पहले वाले में 480, तो कुल मिला के 980 पोस्ट पे ये रिक्रूटमेंट था। अनरिजर्व की बात कर लेते हैं, थोड़ा जल्दी जल्दी चलेंगे। अनरिजर्व में देखिए यहाँ पे जो सीट्स थी CHO से वो 135 थी मेल फीमेल्स की मिला के, और आपके जो मार्क्स हैं 70 से 72, ठीक है। तो ये मार्क्स यदि आपके आ रहे हैं तो अच्छे चांस है आपका यहाँ पे सिलेक्शन हो जाएगा। बात कर लेते हैं हमारे ओबीसी वाले कैंडिडेट्स की। तो ओबीसी की सीट्स भी इक्वली थी अनरिजर्व से, तो 135 ही सीट थी इसमें, और ओबीसी के जो कैंडिडेट्स के जो हैं 68 टू 70 ये मार्क्स यदि आपके आ रहे हैं तो सेफ चांस है सिलेक्शन होने का। बात कर लेते हैं जो अगली कैटेगरी है वो रहेगी एससी। तो एससी में जो कुल मिला के मेल फीमेल्स की सीट्स थी वो थी 80 सीट्स, तो 80 पदों पे ये एससी कैटेगरीज के यहाँ पे सीट्स यहाँ पे डिफाइन थी। और यदि आपके मार्क्स यहाँ पे छियासठ से 68 इस रेंज में आ रहे हैं तो ये सेफ जोन आपको लो, आप लोगों के लिए यहाँ पर रहेगा। और एसटी में तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि यूजुअली कम ही Cut off जाता है एसटी का, तो सीट्स भी वैसे अच्छी खासी हैं, 100 सीट्स यहाँ पे जो है मेल फीमेल्स की मिला के एसटी कैटेगरी में, तो Cut off जो है यहाँ पे चौंसठ से छियासठ, तो इस रेंज में जो है यदि मार्क्स आ रहे हैं तो ये अच्छा एक मार्क्स यहाँ पे मैं बोलूँगा ये रेंज। अब बात कर लेते हैं ई डब्ल्यू एस वाले जो हमारे कैंडिडेट्स हैं, तो ई डब्ल्यू एस की ज़्यादा सीट्स नहीं थी, मेल फीमेल की मिला के 50 इसमें सीट्स थी। और यदि आपके मार्क्स यहाँ पे तिरसठ से 70, ठीक है, ये मिडिल रेंज में हमेशा डिफाइन करता हूँ। और ई डब्ल्यू एस की जो Cut off है सभी कैटेगरीज के मध्य में ही यहाँ पे जो है Cut off देखने को मिलता है। तो ये CHO और CCH दोनों की मैंने आपको यहाँ पे एक्सपेक्टेड Cut off की रेंज मैंने आपको यहाँ पे बताई। और जब कैंडिडेट्स यहाँ पे जब बोल रहे हैं कि 65 मार्क्स, 69 marks, 72 marks, 78 marks, कुछ यहाँ पे 80 प्लस वाले भी हैं, तो इससे ये शो हो रहा है कि बिल्कुल Cut off यहाँ पे थोड़ा जो है आपको ज़्यादा देखने को मिलने वाला है।
सीट्स भी ज़्यादा ज़्यादा नहीं है। आपको लग रहा होगा कि 135 सीट है अनरिजर्व में, तो आप लोग देखना आ, किसी में मेल की ज़्यादा है तो किसी में फ़ीमेल की कम है, किसी में फ़ीमेल की कम है तो किसी में मेल की ज़्यादा है। तो सीट्स इतनी ज़्यादा नहीं है, तो बिल्कुल हाई Cut off आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। और शुरुआत में ही मैंने आपको बोल दिया था कि आपके सिलेक्शन का जो फैक्टर है, आपको सिलेक्शन का जो फैक्टर है ये तभी डिसाइड हो गया था जब आप लोगों ने फॉर्म को अप्लाई किया था। ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि जब आप लोगों ने फॉर्म को अप्लाई किया था तो इसमें दो तरीके की पोस्ट थी, CCH की पोस्ट थी और CHO की इसमें यहाँ पे पोस्ट थी। तो कैंडिडेट जब फॉर्म अप्लाई करने के लिए दुकानदार के पास गया तो दुकानदार ने बोला कि भैया किस पोस्ट से अप्लाई करना है, तो कैंडिडेट ने बोल दिया भैया CHO की पोस्ट से मेरा यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर दो। लेकिन दोस्तों CHO की जो पोस्ट थी इसमें CCH का सर्टिफिकेट कोर्स जो है कंपलसरी आपके पास यहाँ पे होना चाहिए। अभी आप लोग सेलेक्ट हो भी जाएंगे, डॉक्यूमेंट जब वेरिफिकेशन कराएंगे तो आप लोग CCH का सर्टिफिकेट कोर्स यहाँ पे कहाँ से लेकर आएंगे। जब आपसे पूछा जाएगा कि प्रूफ दीजिए कि CHO की पोस्ट से आप लोगों ने अप्लाई किया, ये डायरेक्ट यहाँ पे Vacancy थी, ठीक है, सिलेक्शन के बाद डायरेक्टली आपको पोस्टिंग मिलनी थी। पोस्टिंग क्यों मिलनी थी? क्योंकि CCH का सर्टिफिकेट कोर्स आपके पास यहाँ पे था। तो जब आपके पास CCH का सर्टिफिकेट कोर्स रहेगा ही नहीं, देन आप लोग जो है वहाँ पे क्या बोलेंगे। तो मेन डिसाइडिंग फैक्टर तभी हो गया था कि जब आप लोगों ने पोस्ट को सिलेक्ट किया। तो मोस्टली कैंडिडेट्स ने फॉर्म को आ, गलत फिल यहाँ पे कर दिया, गलत इन द सेंस पोस्ट को यहाँ पे गलत यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया। जिस पोस्ट में CCH मांगा गया उसको अप्लाई नहीं किया, जिस पोस्ट में CCH नहीं मांगा गया उसमें अप्लाई आप लोगों ने कर दिया। तो मिसमैच हो गई पोस्ट और वहीं जो है कंपटीशन एक तरफा यहाँ पे हो गया। तो मोस्टली कैंडिडेट्स ने जो फॉर्म फिलअप किए हैं ये इसी पोस्ट से आप लोगों ने यहाँ पे फॉर्म को फिलअप कर दिए और जितनी भी भीड़ थी वो सब इसी में चली गई। और जो ये वाले कैंडिडेट्स हैं तो यहाँ पे इनका कंपटीशन एज कंपैरिजन इनके काफ़ी यहाँ पे जो है कम यहाँ पे अब यहाँ पे हो गया। खैर ये तो कंपटीशन की बात हुई। और देखिए जैसे ही फॉर्म भरना शुरू हुए थे MP CHO के, दूसरे ही दिन मैंने आपको बता दिया था कि पोस्ट जो है आप लोग बिल्कुल केयरफुली तरीके से सेलेक्ट करना, वरना आगे दिक्कत यहाँ पे हो जाएंगी। कुछ वीडियो, कुछ कैंडिडेट्स ने उस वीडियो को देखा, काफ़ी कैंडिडेट्स ने उस वीडियो को देखा और उन्होंने समझा और फॉर्म को बिल्कुल सही सही फिलअप किया, ठीक है। कुछ कैंडिडेट्स ने नहीं देखा या फिर देखा तो समझ में नहीं आया या फिर ध्यान नहीं दिया, तो फिर फॉर्म यहाँ पे गलत यहाँ पे फिलअप हो गया। इसमें किसी की भी गलती हम लोग यहाँ पे नहीं बोलेंगे। कैंडिडेट्स को भी देखिए थोड़ा सचेत यहाँ पे रहना चाहिए था कि किस पोस्ट से आपको अप्लाई करना है, और उसको दुकान वाले को मीन्स जो आपका शॉपकीपर है जिससे आप फॉर्म फिलअप करवाते हैं तो उसको आपको बताना चाहिए, वो तो वही डिटेल्स आपसे पूछेगा जो आप लोगों के पास यहाँ पे होगी। तो उसने उसी आधार पे फॉर्म फिलअप किया जो डिटेल आप लोगों ने उसको दी।
तो दोस्तों जो भी इन्फॉर्मेशन थी इसमें मैंने यहाँ पे कवर की और कैंडिडेट्स यहाँ पे बोल भी रहे थे कि Answer key आ चुकी है और Answer key आने के बाद Cut off का एक वीडियो आप यहाँ पे शेयर करिए। तो एक वीडियो आपके साथ मैंने यहाँ पे इन्फॉर्मेशन को शेयर की। सबसे पहले आप सभी को इस वीडियो को आपको यहाँ पे अपने सभी फ्रेंड्स लोगों में शेयर करना है जो MP CHO का एग्ज़ाम देकर यहाँ पे आए हैं आपके व्हाट्सएप ग्रुप्स में और आपके व्हाट्सएप के सभी फ्रेंड्स लोग जो MP CHO का एग्ज़ाम देकर आए, वीडियो को उनमें आपको यहाँ पे शेयर कर देना है। और अभी तक हमारे आप लोग व्हाट्सएप ग्रुप से नहीं जुड़े हैं तो व्हाट्सएप ग्रुप आप लोग हमारा ज्वाइन कर सकते हैं। इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मैंने आपको अपने व्हाट्सएप ग्रुप की प्रोवाइड करा दी। जितने भी वीडियोस मैं आप लोगों के लिए क्रिएट करता हूँ, जितनी भी वैकेंसीज़ की इन्फॉर्मेशन रहती है, सारी जानकारी आपको ग्रुप में आपको यहाँ पे मिल जाती। कभी कभार यूट्यूब पे इन्फॉर्मेशन कैंडिडेट्स मिस कर देते हैं, लेकिन व्हाट्सएप से आप लोग हमारे यहाँ पे जुड़े रहते हैं तो डायरेक्टली इन्फॉर्मेशन आप लोग व्हाट्सएप के थ्रू आप लोग यहाँ पे पा लेते हैं। और काफ़ी कैंडिडेट्स जो व्हाट्सएप ग्रुप से हमारे यहाँ पे जुड़े भी हुए हैं पहले से, तो सभी से मेरे यहाँ पे रिक्वेस्ट है, आप लोग जुड़े तो हैं लेकिन वीडियोस वॉच नहीं कर रहे हैं, वीडियोस ज़रूर वॉच करें, लेकिन सारी चीज़ें जो हैं मैं डिस्कस करता हूँ, ठीक है, और डिस्कस करता हूँ तो आप लोग उनको ज़रूर देखें, वरना जो है बाद में जब इन्फॉर्मेशन रह जाती है या फिर इन्फॉर्मेशन छूट जाती है या फिर समय निकल जाता है या फिर गड़बड़ी हो जाती है, फिर देन जो है रिग्रेट करना पड़ता है, फिर जो है अफसोस यहाँ पे करना पड़ता है, फिर जो है उस चीज़ का कोई भी सेंस यहाँ पे नहीं होता। तो अपडेट्स जो है रेगुलरली वॉच करते रहें और हमारे साथ यहाँ पे जुड़े रहें। इन्फॉर्मेशन मिली हो तो वीडियो को लाइक भी करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आगे की कोई भी इन्फॉर्मेशन आपसे ना छूटे। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर लें। Thank you so much.